हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबके बीच। देखिए आज हम आपको बताएंगे T.L.M. के बारे में। देखिए T.L.M. क्या होता है कि उसका फुल फॉर्म होता है टीचिंग लर्निंग मटेरियल। देखिए पहले T.L.M. के बारे में सिंपल आपको बता देते हैं, उसके बाद आपको history का एक सिंपल T.L.M. देखिए हम सिंपल बनाए, देखिए हमको एंटिंग पेंटिंग नहीं करने आता, समझे, एकदम हम सिंपल बनाए वो चीज़ आपको हम बताएंगे, समझे। देखिए पहले T.L.M. का मतलब क्या होता है। देखिए T.L.M. को हिंदी में बोलते हैं हम लोग, फुल फॉर्म होता है टीचिंग लर्निंग, मतलब सहायक अधिगम सामग्री, मतलब सीखने में जो सामग्री मदद करता है ना उसी को हम लोग टीचिंग लर्निंग मटेरियल कहते हैं, यानी T.L.M. कहते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए शिक्षक ऐसा कोई चीज़ का प्रयोग किया क्लास में जिससे बच्चा कोई चीज़ जल्दी सीख लिया। मान लीजिए चार्ट बनाया गया है, चार्ट जैसे इसमें लिखा है प्रथम विश्व युद्ध के बारे में लिखा गया, समझे। तो देखिए कोई चीज़ विजुअली जो कोई बच्चा देखता है ना, विजुअली कोई चीज़ देखता है तो वो बच्चा जल्दी सीखता है। जैसे मान लीजिए अब चार्ट क्लास में दिखा दिए, वहाँ से बच्चा देख लिया कि प्रथम विश्व युद्ध के कारण, मतलब टीचिंग लर्निंग मटेरियल या T.L.M. का मतलब सिंपल होता है कि वैसा सामग्री जो सीखने में सहायक हो उसी को क्या कहते हैं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल कहते हैं, समझ गए। इस पर एक वीडियो भी बनाए, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। देखिए हम एकदम सिंपल T.L.M. बनाए हुए हैं, समझे। जिनको लेना होगा, मतलब जो बनाए हुए जिनको लेना होगा व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर दीजिएगा। देखिए history का है, दूसरा सब्जेक्ट का मैथ का लेना होगा या बायो का लेना होगा, ये सब का लेना होगा तो आप मैसेज कीजिएगा, हम आपको मतलब इंग्लिश का लेना होगा, ये सब का लेना होगा तो इस पर व्हाट्सएप कीजिएगा, हम आपको भेज देंगे, ठीक है। पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर आप व्हाट्सएप कीजिएगा, इस पर आपको मिल जाएगा। पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर व्हाट्सएप कीजिएगा, आपको मिल जाएगा, समझे। तो आइए हम देखते हैं, पहले आपको बता दें। देखिए इसको, इसको एक जो चार्ट पेपर होता है उस पर बनाया जाता है, समझे। बड़ा एक चार्ट पेपर होता है। देखिए मोबाइल में आपको छोटा दिखाई दे रहा होगा, चार्ट पेपर पर बनाइएगा तो आपका क्लास का सब बच्चा उसको देख सकेगा, समझे। तो देखिए यहाँ पर लिखा है, देखिए T.L.M. का मतलब कि सिंपल आपको बता दिया है कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल यानी आपको जो सहायक सामग्री होता है वही होता है, समझे। यहाँ पर मॉडल भी बना सकते हैं कोई चीज़ का, हम सिंपल बनाए। देखिए इस पर लिखे हैं प्रथम विश्व युद्ध के कारण एक साइड में लिखे हैं और एक साइड में लिखे हैं प्रथम विश्व युद्ध के परिणाम, मतलब कारण और परिणाम क्या क्या हुए थे, समझे। इसमें पहला में लिखा है जो कारण में लिखा है प्रथम विश्व युद्ध के कारण में। देखिए इसको हम सिंपल थोड़ा रोटेट करके आपको बता दें, जो उसको पूरा दिखाई देगा। देखिए पूरा रोटेट करके बनाएंगे चार्ट पेपर तो ऐसा आपका दिखाई देगा, समझे। तो इसको आप देख सकते हैं, समझे। इसको हम फिर अब सीधा करते हैं। देखिए अब देखिए अब इसमें प्रथम विश्व युद्ध के कारण साइड में लिखा है कि यूरोपीय शक्ति संतुलन का बिगड़ना, दूसरा है गुप्त संधियों एवं गुटों का निर्माण, तीसरा है जर्मनी और फ्रांस की शत्रुता, चौथा है समाजवादी समाजवादी प्रतिस्पर्धा, पांचवा है साम्यवाद, उग्र राष्ट्रवाद, अंतर्राष्ट्रीय संस्था का अभाव, जनमत का एवं समाचार पत्र, तत्कालीन कारण और सिरजवा हत्याकांड, समझे। ये आपका हो गया प्रथम विश्व युद्ध के कारण हो गया, समझे। इसको आप मतलब अब एक जो दीवार होता है क्लास के, वहाँ पर आप दिखा के बच्चा को समझा सकते हैं प्रथम विश्व युद्ध के बारे में, समझे। प्रथम विश्व युद्ध के परिणाम भी दिया गया है कि राजनीतिक परिणाम, सामाजिक लिखा है साम्राज्य का अंत, विश्व विश्व मानचित्र में परिवर्तन, फिर आपका है सोवियत संघ का उदय, उपनिवेशों में जागरण, मतलब ये सब लिखा हुआ है, ये सब आप पढ़ सकते हैं। थोड़ा स्क्रॉल कर देते हैं, आप पढ़ लीजिए। मतलब यहाँ कहने का मतलब हुआ T.L.M. का मतलब सिंपल आप समझिएगा कि मतलब ऐसा सामग्री आप बनाइए, एक मॉडल बना दीजिए, आप एक कोई कोई भी चीज़ बना सकते हैं, समझे। आप एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक कोई डिवाइस बना, मतलब ऐसा नहीं जिससे बच्चा कोई चीज़ जल्दी सीख जाए, मतलब उसका अधिगम क्या हो, फास्ट हो जाए, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल कहते हैं, समझ गए। तो ये चीज़ आपका हो गया, यही चीज़ आपको बताना था, समझे। तो और भी चीज़ का और भी मतलब मेथड का होगा, मतलब मेथड करने का मतलब और भी सब्जेक्ट का T.L.M. होगा, उसको हम वीडियो लेके आएंगे, समझे। जल्दी, तो थैंक यू।